आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। रेटिंग को डाउनग्रेड कर दिया गया है सीएलएसए ने। टाटा मोटर्स को बाय से सीधे एकदम सेल रेटिंग पर दे दिया है। क्या है रीजन? हो सकता है ये फॉल बने इसमें। क्या ये फॉल अपॉर्चुनिटी होगा खरीदने के लिए? वैल्यू बाय है 2022 का बेस्ट स्टॉक हमारे हिसाब से। जितना गिरे उतना माल उठाना दोस्तों। देखिए what numbers are for December has shown कि यहां पर इन्होंने एक अपना अस्तित्व संभाल लिया है। नंबर्स बहुत बढ़िया है और इलेक्ट्रिक व्हीकल ने तो कमाल ही कर दिया है। ओवरऑल 50% का जंप दिखाया है इन्होंने टोटल नंबर में। अच्छी खबर यह है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल के दिसंबर के महीने में 2255 कार बिकी है। अब ये यहां पर डोमिनेट कर रहे हैं इलेक्ट्रिक पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में और उम्मीद की जाएगी कि कुछ टाइम के बाद हो सकता है इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट को ऑल टुगेदर एक सेपरेट कंपनी में स्प्लिट कर दिया जाए, जो कि टाटा मोटर स्टॉक के लिए बहुत बढ़िया खबर मानी जाएगी। तो ये मार्केट की एंटिसिपेशन है कि ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और इसको फर्दर कंपनी में स्प्लिट भी कर सकते हैं। जो सीएलएसए की डाउनग्रेड आई है, अब से पहले बाय की रेटिंग थी कल शाम तक और आज शाम को इन्होंने सेल रेटिंग कर दी है। बीच में भाई न्यूट्रल रेटिंग भी तो आती है। ऑल ऑफ सडन आप क्या सो रहे थे पिछले दो महीने से जब इसका भाव साढ़े तीन सौ से पांच सौ हो गया और उसके बाद आपकी रेटिंग आई है यहां पर? दो रीजन बताए हैं इन्होंने। सबसे पहला, डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल का वैल्यूएशन काफी हाई हो चुका है यहां पर, जिसकी वजह से कह रहे हैं कि अभी शायद इसको बेच दीजिए, 500 इतना सस्टेन नहीं कर पाएगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन जो हमें समझ में आता है, यूके में इलेक्ट्रिक व्हीकल की बहुत ज्यादा डिमांड है, सब कंपनियों ने इलेक्ट्रिक व्हीकल पर पैमाना शुरू कर दिया है, बट जेएलआर अभी तक इलेक्ट्रिक व्हीकल में बहुत पीछे है यूके में, जहां डोमेस्टिक मार्केट बहुत तेजी से काम कर रहा है, पर यूके में अभी भी जेएलआर ने कोई भी काम नहीं किया है और आने वाले तीन सालों तक मॉडल नहीं निकलेगा इनका। तो ये तो समझ में आता है, बट डोमेस्टिक वैल्यूएशन ये थोड़ा सा ऑल ऑफ सडन हजम नहीं हुई बात, क्योंकि वैल्यू बढ़ती जा रही है, कंपनी खरीद रहे हैं और जेएलआर का no vision, I support CLSA on this one. तो हमारे हिसाब से ये एक नीजर्क रिएक्शन दिखाएगा। डेफिनेटली इलेक्ट्रिक व्हीकल यूके के लॉस्ट अपॉर्चुनिटी है, may impact stock price tomorrow. ये डाउनग्रेड जो हुआ है इससे भाव भी थोड़ा नीचे गिरने की उम्मीद है। सीएलएसए का जो डाउनग्रेड हुआ है, अब ये यहां पर आगे फर्दर रैंप अप नहीं है और कंपटीशन यहां पर रैंप अप कर रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल में जेएलआर के, तो ये एक चैलेंज प्रोड्यूस कर रहा है। भाव 480 490 के आसपास घूम रहा था काफी दिनों से, आज ये थोड़ा गिरा है डेढ़ परसेंट के आसपास। क्या टाटा मोटर यहां पर सीएलएसए की सेल है जैन फिफ्थ को प्लान क्या रहना चाहिए आपको, क्या खरीदना चाहिए कि सेल करना चाहिए? धीरे धीरे खरीदना शुरू करो इसको और कुछ पैसा कोश में कैश में भी रखना। इंडिया में स्क्रैपेज पॉलिसी अनाउंस हो गई है, जिसके चलते हुए पुरानी कार को 15 साल के बाद आप नहीं चला सकते हैं, तो ये डिमांड तो आगे बढ़ेगी बढ़ेगी। बहुत सारी 15 साल की पुरानी कार है और काफी लोग नई कार खरीदना चाहते हैं। महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ उन्होंने ऑलरेडी टाई अप कर लिया है और गुजरात के साथ तो सबसे पहले था ही।
अब other state will follow the suits very soon. तो हमारे हिसाब से जो सीएलएसए ने नया टारगेट दिया है वो चार सौ रुपए का है। आइए जरा सबसे पहले लेटेस्ट भाव देखते हैं। तो 490 के आसपास आज बाजार बंद हुआ है, 1.6% के आसपास ऊपर चढ़कर। और यहां पर वॉल्यूम देखेंगे तो ओवरऑल वॉल्यूम जो था करीब 2.4 करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज में, जिसमें से 23% की डिलीवरी मानी जाएगी यहां पर। तो देखिए इसने काफी अच्छा काम किया है। अगर आप यहां पर देखें अक्टूबर के महीने से ये 450 की रेंज से और 530-40 की रेंज में काफी अच्छा काम कर रहा है। तो एक ये बॉक्स बन चुका है यहां पर जिसके अंदर इसने काम किया है। अब इन्होंने इसकी 400 की रेटिंग दी है, जो कि कह रहे हैं कि ये गैप जो बना हुआ था ये इसको फिल करने की कोशिश करेगा अगर ऐसा होता है तो। तो ये हमारे हिसाब से आपको 460 से लेकर 400 तक अपना पैसा ट्रायंगल पैटर्न में इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। आपको इसमें बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जितना गिरता जाए उतना माल उठाते जाओ। 450 तो हम समझ सकते हैं, 450 आएगा यहाँ पर बुलिंजर बैंड का लोअर हिस्सा है, वो एक नॉर्मल बात होती है बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से में। बैंडविड्थ बहुत कम है 11, तो यहाँ पर ज्यादा गिरावट की भी उम्मीद नहीं है। दोस्तों हमने अपने चैनल पर पेड मेंबरशिप शुरू की है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं और आपको सारे वीडियो का एक्सेस मिल जाएगा, जैसे फ्यूचर रिटेल का शॉर्ट टर्म टारगेट क्या है और ग्रीन पावर और ये सारे स्टॉक। और आपको कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो वो भी आप पूछ सकते हैं हमारे साथ में। यहां पर अगर टाटा मोटर को फर्दर देखें तो सुपर ट्रेंड के बेसिस पर सेल सिग्नल है, आरएसआई का लेवल 54 है जो कि एक न्यूट्रल जोन कहलाएगा, तो अगर गिरना शुरू होता है तो गिर सकता है। एलिगेटर इंडिकेटर इसको बाय सिग्नल दिखाया हुआ है अभी, बट कल देखना होगा, कल शायद ये नीचे की तरफ को रुझान रहेगा और 460 470 के बीच में ये कारोबार करेगा खुलते के साथ ही। मैकडी ने भी बाय सिग्नल दिखाया हुआ है। तो ये सारे के सारे पैरामीटर के बेसिस पर अभी ये थोड़ा सा चैलेंज बन सकता है इस स्टॉक में आगे आने वाले समय में। टेक ओवर कर लिया है इन्होंने, नंबर 2 कंपनी बन गई है इंडिया की हुंडई को टेक ओवर करके। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के लिए इंडिया में। पर जो ये अनसर्टेनिटी अभी आई है चिप की वजह से भी और सप्लाई ऑफ सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, ये एक डिलीवरी को इंपैक्ट करने वाली बात है, जिसके चलते हुए ये देख रहे हैं किस तरह से प्रोएक्टिव एक्शन लिया जाए एज पर एन चंद्रशेखरन इनके ग्रुप के सीईओ है। दोस्तों अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, छोटे और इफेक्टिव वीडियो बनाते हैं। Please consult your financial advisor before investing trading. और चैनल को 5% से ज्यादा किसी भी एक स्टॉक में हम रिकमेंड करने की आपको सलाह नहीं देते। जय हिंद, जय भारत।